मैं समझती हूँ महिला बहुत सुरक्षित है क्योंकि कांग्रेस के राज में महिला घर से बाहर तक नहीं निकल सकती थी।
भाजपा सरकार ना आए फिर हमें डर है क्योंकि फिर उसमें मैं लेडीज सेफ नहीं है। क्योंकि लेडीज को फिर डर है कि जैसे अब सेफ है फिर ऐसे सेफ नहीं होएगी ना।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Hindustan 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। जगाधरी विधानसभा के छछरौली में मैं इस समय मौजूद हूं और आप तस्वीरों में देख भी सकते हैं महिलाएं इस समय हमारे साथ में मौजूद हैं। ये जो विधानसभा चुनाव है पाँच अक्टूबर को यहाँ पर वोटिंग होनी है, तो ये महिलाएं क्या सोचकर वोट करने के लिए जाएंगी? क्या एक बार फिर से ये चाहती हैं कि प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने या फिर इनके मन में भी कुछ परिवर्तन करने का है? क्या नाम है आपका?
साक्षी।
अच्छा साक्षी, मैं ये जानना चाहता हूँ कि जिस तरीके से पाँच अक्टूबर को वोट पड़ेंगे और यहाँ पर पिछले दस सालों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, तो आपके मन में क्या है? मतलब क्या आप चाहती हैं कि भाई एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने या आप चाहती हैं कि परिवर्तन हो?
नहीं, हम बीजेपी को ही वोट देंगे। हम चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ही आगे आए क्योंकि ये तो सबको ही पता है हमारे छछरौली छछरौली में ही हॉस्पिटल बन गया है जो आज तक कभी नहीं बना था। गवर्नमेंट स्कूल बन कॉलेज तैयार हो चुका है, एसडीएम कोर्ट तैयार हो चुका है और हमारे गांव की हर सड़क तक तैयार हो चुकी है जो आज तक कभी कांग्रेस के राज में नहीं हुआ है।
तो ये आपने विकास जो आपने बताया कि आपके क्षेत्र में ये हुआ है, तो मतलब आपने ये महसूस किया है या जो आपके परिजन हैं यहाँ पर, मतलब उन्होंने आपको बताया कि भाई क्या क्या काम हुआ है?
नहीं नहीं, ये तो हमने खुद महसूस किया है। पहले हम कहीं देखो निकलते थे, हमें इतना इतना टाइम लगता था हर चीज के लिए। आप यम छछरौली से ही यमुनानगर जाओ, आपकी रोड की क्या हालत होती थी। बट आज मेरे को लगता है हम हार्डली पंद्रह मिनट में हम यमुनानगर तक पहुंच जाते हैं। मैं खुद जाती हूँ, मैं खुद अपने बच्चों को लेके जाती हूँ काम के लिए, मतलब मैं खुलेआम जा सकती हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, ये तो आपने डेवलपमेंट की बात की, अब महिला सुरक्षा को लेकर हम बात करेंगे। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी दावा भी करती है कि हमने महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करने का काम किया है, तो दस सालों से यहाँ पर भाजपा की सरकार है और भाजपा के यहाँ पर विधायक भी हैं, तो आपने इन दस सालों में क्या महसूस किया?
देखिए, इन दस सालों में बहुत, मैं समझती हूँ महिला बहुत सुरक्षित है क्योंकि कांग्रेस के राज में महिला घर से बाहर तक नहीं निकल सकती थी। आज बहुत सी देखिए आप 112 पुलिस हेल्पलाइन जब मर्जी आप जहां मर्जी जगह जगह आपको मिलेगी, ठीक है ना। यही सबसे बड़ी डेवलपमेंट है कि हमारी सरकार ने हमें दे दी है, तो इससे बड़ी और क्या डेवलपमेंट होएगी।
मतलब आपके लिए सबसे बड़ी बात है कि इस सरकार ने, भाजपा सरकार ने आपको सुरक्षा दी है।
हाँ जी, बहुत बड़ी सुरक्षा दी है। चाहे हम अपने बच्चों को लेके आज हम खुलेआम कहीं भी जा सकते हैं, हमें ना हमारे घर वालों को सबसे बड़ी बात है टेंशन की जरूरत नहीं है, नहीं टेंशन नहीं लेते ये कि कहाँ गए बच्चे, कितनी लेट हो गए, कुछ है। क्योंकि देखिए दंगे फसाद सबसे बड़ी बात वो बंद हो गए हैं बीजेपी की राज में। पहले हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब आपस में कितने झगड़े होते थे, आज के टाइम में वो झगड़े वगड़े सब बंद हो गए हैं। और कंवरपाल जी ने देखो बहुत बहुत डेवलपमेंट करी है हमारे एरिया में भी हर किस्म की। सबसे बड़ी बात है मेडिकल कॉलेज तक तैयार हो गया है और जो बच्चा काबिल है देखो उसी को ही मिलेगा नंबर,
आप एक बात बताओ, आपने कंवरपाल जी के कार्यकाल को ही देखा है या यहाँ से akramkhan भी तो विधायक रहे हैं और वो कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी भी हैं, तो उनका कार्यकाल आपको कैसा लगा या उस समय मतलब आपको पता नहीं था कुछ?
देखिए, अब हम हैं, हम यंग जनरेशन, अब हम बीजेपी में हमने देखा है कि उन्होंने कितने कार्य किए हैं। अब हम और अगर हम बीजेपी को सपोर्ट करेंगे, ऊपर मोदी जी ने कितने कार्य किए हैं हर किस्म के। अब अगर हमारे इंडिया की डेवलपमेंट होगी तभी कल हमारे बच्चों की डेवलपमेंट होगी। सबसे बड़ी बात है हमारे बच्चों को, जो बच्चा लायक है जिसका भी, उसी को ही आगे क्षेत्र में पहुंचा जाएगा।
मतलब आप एक बात बताओ, जिस तरीके से ये चर्चाएं हैं कि भाई अब की बार हरियाणा में कुछ परिवर्तन होगा, मतलब आपको क्या लगता है, महिलाओं को क्या लगता है?
देखिए, हम सब तो बीजेपी के साथ हैं, हम तो सब खुलेआम कहेंगे कि बीजेपी की सरकार ही आनी चाहिए, क्योंकि उन्हें इतने विकास कार्य किए हैं जो आज तक किसी सरकार ने नहीं किए, चाहे वो कांग्रेस है, चाहे वो आप पार्टी है, कोई भी है।
मतलब आप चौधरी कंवरपाल को ही वोट करेंगे?
हाँ जी, हम चौधरी कंवरपाल जी को ही सपोर्ट करेंगे, क्योंकि वो एक तो बहुत ईमानदार हैं, 24 घंटे जनता की सुरक्षा में खड़े हैं और बहुत कार्य किए हैं उन्होंने अनगिनत। हाँ जी।
आप बताओ जी, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम रेनू है।
अच्छा, ये बताओ आपकी रसोई कैसी चल रही है, मतलब कुछ खर्चा बढ़ा या घटा?
घटा हुआ है।
अच्छा,
हाँ जी, काफी घटा हुआ है। अब हर चीज तो नहीं कम होती ना, अब कोई ना कोई चीज तो रहती है।
अच्छा,
बाकी बहुत।
हाँ,
देखिए, ये तो टाइम के साथ महंगाई तो होएगी होएगी, इस चीज को हम विषय नहीं बना सकते कि बीजेपी की राज में महंगाई हुई है, ये तो हमारे टाइम के टाइम महंगाई चलेगी ही चलेगी, इस चीज को हम विषय नहीं बना सकते।
ये आप सब लोग तो सक्षम हैं, लेकिन जो गरीब लोग हैं उनका फिर क्या होगा?
देखो, गरीबों के लिए भी बहुत कुछ किया है उन्होंने, जो एससी कास्ट के लोग हैं उनको घर पक्के मकान बना के दिए हैं, पेंशन तक बनवा दी है, बहुत कार्य किए हैं ऐसे तो।
तो वोट आप भी बीजेपी को करेंगी या?
हाँ जी, हमारी वोट बीजेपी को जाएगी और हम इनकी सपोर्ट भी पूरी करेंगे कि सरकार बीजेपी की ही आनी चाहिए।
अच्छा, साक्षी ने जो महिला सुरक्षा की बात की है कि भाई जगह जगह पर 112 नंबर खड़ी है और आप सब लोग सुरक्षित महसूस करते हैं, तो इसमें सच्चाई है या बस साक्षी भाजपा की बात कर रही है इसलिए?
नहीं नहीं, ये सच्चाई है। हमारी सब जो जितनी भी महिलाएं हैं सब बहुत सुरक्षित हैं, इसमें कोई टेंशन नहीं होती जब हम घर से निकलते हैं सबसे।
चौधरी कंवरपाल ही मतलब एक बार फिर से आपके मन में है कि भाई उन्हें ही वोट करना?
हाँ जी, वो ही उस चौधरी कंवरपाल जी ही बनने चाहिए, सब उन्हीं को ही वोट डालेंगे।
आपके मन में क्या है?
हाँ जी, हम भी यही चाहते हैं कि अब फिर हमारी भाजपा सरकार ही आए।
अच्छा,
हम कंवरपाल जी को ही वोट देना चाहेंगे।
मतलब इसके पीछे वजह क्या है?
वजह बस ये, उन्होंने सारे काम अच्छे किए हैं दस सालों से, और उससे पहले भी जब भी भाजपा सरकार आई है तब भी उन्होंने हर काम अच्छा ही किया है।
और अब भी कर रहे हैं और आगे आएगी तो आगे भी ऐसे ही रहेगा कि वो काम हर अच्छा ही करेंगे।
मेरा सवाल आपसे ये है कि आप भाजपा सरकार में सुरक्षा की बात कर रही हैं, महिला सुरक्षा की बात, तो जो पहली जो सरकार थी, चाहे वो कांग्रेस की सरकार रही हो या अन्य सरकार रही हो, तो मतलब उस समय आपके मन में कुछ डर रहता था क्या?
हाँ जी, डर तो घर से बाहर निकलते हुए हर किसी काम को करते हुए थोड़ा रहता ही था, बट अब जब से बीजेपी आई है वो डर थोड़ा सा जा चुका है और आगे भी सही रहेगा। मतलब मोस्ट फिफ्टी परसेंट तक, फिफ्टी से भी ज़्यादा एट्टी परसेंट तक हो चुका है ऐसा। और आगे भी आएगी ना तो हम बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे बाहर किसी काम करने के लिए, चाहे घर पे हो, बाहर अपने डिस्ट्रिक्ट में हो, डिस्ट्रिक्ट से बाहर जाएं तब भी हर तरफ से सुरक्षित ही रहेंगे।
तो आपको लगता है कि सरकार हैट्रिक मारेगी, तीसरी बार सरकार बनेगी हरियाणा में बीजेपी की?
बिल्कुल बनेगी, हाँ। बिल्कुल बनेगी, इस बार भी बीजेपी सरकार ही आएगी अपनी।
आपको क्या लगता है?
हमें भी यही लगता है भी बीजेपी सरकार आनी चाहिए और कंवरपाल जी जीतने चाहिए।
मतलब वजह क्या है?
वजह यही है सर जो सभी ने बताई है भी उन्होंने अच्छे काम किए हैं, सभी जगह से लड़कियों के लिए सुरक्षा के वो करी है उन्होंने, लड़कियों के लिए अच्छे काम किए हैं, बसें लगवाई है उन्होंने अलग लड़कियों के लिए बसें आती है, कॉलेज बस आती है, हमारे बच्चे भी जाते हैं। देखो पहले बस बंद हो चुकी थी, फिर अब फिर दोबारा शुरू की है उन्होंने बस। देखो उन्हीं की बदौलत से हुई है। देखो पहले हमें बड़ी दिक्कत हो जाती थी बच्चों को भी जगाधरी तक भी जाने में, अब वो मतलब पूरी छछरौली में ही आती है बस और हमें कोई दिक्कत नहीं है मतलब अपने बच्चों को लड़कियों को भेजने में।
आपके विधायक का क्या नाम है?
कंवरपाल, चौधरी कंवरपाल सिंह।
मतलब पहचान लेती हैं आप उन्हें?
हाँ जी, हाँ जी, पूरे पहचानते हैं।
मतलब फील्ड में कहीं घूमते दिखाई दिए?
उनके उसमें भी जाते हैं। हाँ जी, घूमते हैं, अभी आज भी आए थे जी, हमारी गली में आए थे, हमारे बनियो भाई में ही आए थे, हमारे पड़ोसी आए थे, बिल्कुल आज ही आए थे, हम सभी गए थे वहाँ पे उनके नेतृत्व कर नेतृत्व में।
अच्छा, और ये कह रही है कि भाई आप बनिया समाज से हैं?
हाँ जी, अग्रवाल।
और ये कहें कि भाई जीएसटी की मार पड़ रही और बहुत खर्चा, महंगाई, और ये जो है मतलब जो व्यापारी वर्ग है उसकी तो कमर तोड़ कर रख दी सरकार ने।
ऐसा तो देखो सभी ऐसा तो देखो सभी जगह है, देखो ये नहीं कह सकते भाई भाई उन्हीं के लिए ही है, ये तो देखो सभी के लिए ही है। देखो
ये बस आपके मन में ये है कि भाई ये हिंदुओं की सरकार है, हिंदू हित की बात करती है, इसलिए आप भाजपा को वोट करेंगे।
नहीं नहीं ऐसा नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है जी, ऐसा कुछ नहीं है, हमारे मन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ जी।
आपके मन में क्या है जी?
हमारे मन में यह है कि हमारे बीजेपी सरकार ही आए, कांग्रेस सरकार को हम एक्सेप्ट नहीं करना चाहते।
क्यों?
कांग्रेस सरकार ने बहुत काम अच्छे नहीं किए हैं, बीजेपी सरकार ने बहुत कुछ किया है सरकार हमारे लिए।
अच्छा, जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं चौधरी अकरम खान, मतलब उनको भी आप लोग पहचानते हैं, कभी क्षेत्र में आप लोगों को दिखाई दिए या नहीं?
नहीं, हमने नहीं अभी देखा,
हमें उनकी इतनी पहचान नहीं है,
हैं?
इतनी पहचान नहीं है।
अच्छा
नहीं।
हमने उनको भी देखा नहीं है क्योंकि हमें कंवरपाल को ही देखा है, उनको ही हम वोट देंगे।
अच्छा, हाँ, क्योंकि वो आपकी मनपसंद पार्टी से विधायक हैं।
हाँ हाँ जी, हम बीजेपी सरकार को जिताना चाहते हैं और उसी को जिताएंगे।
आप तो बस भाजपा पे फोकस करो, हैं?
हाँ जी।
<laughs> हाँ जी, हाँ जी,
महंगाई भले ही कितनी हो जाए।
कोई बात नहीं, आने वाले टाइम में सब सही हो जाती
अच्छा,
सब सही हो जाएगा।
है।
हाँ जी।
हैं?
जैसे जैसे टाइम चेंज होएगा वैसे वैसे सरकार अपना कुछ ना कुछ तो करेगी जनता के लिए।
अच्छा, आप ये बताओ, आपने पिछले दस सालों में क्या महसूस किया? भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और विधायक भी भाजपा के हैं।
बस बीजेपी सरकार ने हमारे बहुत विकास किया है, हर एक क्षेत्र में विकास किया, अकेले छछरौली में नहीं, जहाँ पे बीजेपी मोदी सरकार ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। अब जैसे छछरौली में देख लो, इतनी टूटी हुई सड़कें होती थी, यमुनानगर जाते टाइम इतना टाइम लग जाता था, अब उस सड़कों का विकास हो गया है। और बच्चों के लिए यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज खुल गए हैं, आईटीआई खुल गया है।
ये कहेंगे चौधरी कंवरपाल सिंह जी शिक्षा मंत्री भी रहे, उन्होंने कुछ भी नहीं किया।
नहीं, बच्चों के लिए भी उन्होंने अच्छा विकास किया है, स्कूल के लिए, बच्चों के लिए। अब जैसे अब बच्चों के मेडिकल कॉलेज खोलवाए गए हैं।
मेडिकल कॉलेज खुल गया
अब ये बच्चों के पेपर जैसे आते हैं टेंथ के लिए, बच्चों के लिए भी, जैसे फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड, पहले एक ही सेमेस्टर में होता था, अब दो सेमेस्टर हो गया है, जिससे बच्चे आसानी से कर सकते हैं।
तो बच्चों को भी सुविधा
पहले फर्स्ट सेमेस्टर था, अब सेकंड सेमेस्टर में बच्चे अच्छे से पास हो जाते हैं।
महिला सुरक्षा को लेकर आपने पिछले दस सालों में क्या महसूस किया?
महिला सुरक्षा को लेके भी हम आजकल सेफ हैं, कहीं भी जा सकते हैं, आप नंबर पे फोन करें उसी टाइम हमें फैसिलिटी मिल जाएगी। अब मोदी सरकार ने भी कहा, लिखा है कि जहाँ भी आपको कोई दिक्कत हो आप फोन करो, आपके पास पुलिस पहुंच जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है हमें।
मतलब ये डर है कि भाई कहीं भाजपा सरकार अगर पलट गई, कांग्रेस की सरकार आई तो फिर महिलाओं का क्या होगा?
हाँ, अगर भाजपा सरकार ना आए तो हमें, अगर भाजपा सरकार ना आए फिर हमें डर है, क्योंकि फिर उसमें मैं लेडीज सेफ नहीं है, क्योंकि लेडीज को फिर डर है कि जैसे अब सेफ है फिर ऐसे सेफ नहीं होएगी ना, क्योंकि बीजेपी सरकार के तो हम हम तो चाहते हैं कि पाँच अक्टूबर को हम सब कंवरपाल सिंह को ही जिताएंगे।
कंवरपाल सिंह को देते हैं।
हैं?
आने वाली पाँच तारीख को कंवरपाल सिंह ही जीतेंगे।
अच्छा, वोट आप सब लोग कंवरपाल को ही देंगे।
हाँ, हमारी
आपने क्या महसूस किया हैं?
बहुत अच्छा महसूस किया है।
दस सालों में?
हाँ जी, बस कंवरपाल ही आना चाहिए।
अच्छा, कंवरपाल ही आना चाहिए, मतलब यही बस पढ़ लिया कि भाई कंवरपाल ही आना चाहिए।
हाँ जी, हाँ जी। नहीं नहीं, उसने बहुत सुधार किया है छछरौली में, और आगे भी जब आएंगे तो करेंगे वो।
अच्छा,
पहले सिलेंडर महंगा था, सिलेंडर भी सस्ता हो गया है।
हैं?
पहले सिलेंडर महंगा था, अब सिलेंडर भी सस्ता हो गया है।
हाँ हाँ, सही कह रहे हैं आप। जो है अब जो है सिलेंडर सस्ता हो गया, कांग्रेस के राज में पाँच सौ रुपये का था, अब आठ सौ बीस का हो गया, बस तीन सौ बीस रुपये सस्ता हुआ।
सस्ता हो गया है। पहले इससे भी ज्यादा हो गया था, अब थोड़ा फिर कम हो गया है। हाँ।
हैं?
देखो तीन सौ बीस
नहीं, पहले इससे भी महंगा हो गया था, अब सरकार ने फिर और सस्ता कर दिया है। देखो आने वाले टाइम इससे ज्यादा सस्ता हो सकता है।
नहीं, कांग्रेस की सरकार में तो पाँच सौ रुपये का सिलेंडर था।
अच्छा, अब तो जाए, अब तो आठ सौ को दस साल भी तो हो गए, टाइम भी तो है।
टाइम के मुताबिक देखो सभी को बदलना पड़ता है। देखो
अब टाइम के अकॉर्डिंग हर किसी चेंज होएगी।
हाँ,
अब हमें ले लो, हमारी एजुकेशन और आजकल की एजुकेशन में बहुत फर्क है।
बहुत फर्क है। देखो
जो हमने एजुकेशन किया वो हमारे बच्चे नहीं कर पा रहे हैं, हमारे तो उससे भी ऊंची है बच्चों की एजुकेशन है।
हम तो सिंपल स्कूलों में पढ़े हैं, आजकल के स्कूल भी सीबीएसई बोर्ड है, तो बहुत फर्क है। ऐसे ही हर एक खर्चे में भी टाइम के अकॉर्डिंग सब चेंज हो जाएगा।
आप बताओ जी।
देखो, अच्छा परिवर्तन आया है हमारे क्षेत्र में, तो हम चाहते हैं कि कंवरपाल जी ही आने चाहिए। पहले सड़कें टूटी होती थी, जाने आने में दिक्कत होती थी, अब सड़कें भी ठीक हैं, आने जाने में जैसे हमें यमुनानगर जाना होता था तो घंटों बसों
ये तो ये सब बातें आपने इनकी सुन ली हैं और कुछ नई बातें बताओ आप।
हाँ जी, देखो बसों का लेके अब देखो एसी बसें आ गई हैं, हमें आने जाने में बहुत सुरक्षा मिली है।
हाँ, मतलब आप सबके मन में चौधरी कंवरपाल हैं और भाजपा है, हैं जी?
हाँ जी।